नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी, उत्तराखंड से। दोस्तों, इस समय जून का महीना चल रहा है और भरपूर गर्मी है। तो आज मैं आपसे बात करूँगी कि अभी जून के महीने में अगर आप nursery जाते हैं तो कौन से प्लांट आपको nursery से लाना चाहिए जो आपके यहाँ चल सके और कौन से प्लांट जो हैं इस समय लाना अवॉइड करना चाहिए। मैं एक एक करके बहुत सारे फूल फूलों वाले पौधों के नाम बताऊँगी और कुछ कुछ केयर टिप्स से बताऊँगी। तो दोस्तों, इस समय अगर आपको nursery जाते हैं तो इस तरह के tikoma बहुत मिलेंगे वहाँ पर। tikoma छोटे छोटे पॉट्स में लगे हुए सत्तर अस्सी रुपये से लेकर एक सौ बीस रुपये की रेंज तक मिल रहे हैं। तो tikoma जो है ऑरेंज मिलेगा भी आपको, येलो कलर में भी मिल सकते हैं। तो येलो, ऑरेंज, एक पर्पल, तीन कलर ये कॉमन होते हैं और ये कॉमन जो है पॉट में लगाने के लिए होते हैं। ये अगर आपको मिलते हैं तो इनको आप nursery से अभी बाय करके ला सकते हैं। बहुत अच्छे प्लांट होते हैं जो हमारे पास एक बार लाने के बाद आप इसकी कटिंग से लगाएं। उसके अलावा ये बहुत हार्डी प्लांट है, इस गर्मी में आपको बहुत अच्छे फूल देंगे। यहाँ से लेकर सर्दी आने तक इनमें ढेरों फूल मिलेंगे। अब nursery में दोस्तों आपको portulaka की हाइब्रिड देसी सभी वैरायटी मिलेंगी, तो इनको भी आप इस समय ला सकते हैं। ये काफ़ी सस्ते प्लांट होते हैं, महंगे नहीं होते हैं। कहीं कहीं पंद्रह रुपये, बीस रुपये, पच्चीस रुपये तक की रेंज में अच्छे से अच्छे इसके प्लांट मिलते हैं। portulaka आप जो है इस समय nursery में बहुत सारे कलर्स में मिल रहा है, तो सस्ता प्लांट है अपने पॉट्स में लगाने के लिए। अभी हम लाएंगे तो बहुत अच्छी तरह फ्लावरिंग करेगा। portulaka की तरह ही nursery में जो है percelane वगैरह भी मिलते हैं इस समय, तो ये भी बहुत हार्डी प्लांट है, इस समय इसको हमने लाना चाहिए। सनफ्लावर आपको nursery में बहुत सारी वैरायटी मिलेंगे। इसमें nursery में वैसे ऐसा सनफ्लावर मिलता है जिसमें कि बहुत बड़ा फूल आता है, पर कम फ्लावर्स होते आते हैं। ये फूल जो है, ये प्लांट जो है आपको nursery में पंद्रह सौ रुपये से लेकर तीस रुपये की रेंज में अच्छे अच्छे जो है सनफ्लावर के प्लांट आपको nursery में मिल सकते हैं। तो इनको भी हम लाएंगे। तो इस समय ये बहुत हार्डी प्लांट है, जून में लाने के लिए अच्छा प्लांट है। <coughs> फिर दोस्तों गिलार्डिया nursery में बहुत मिल रहे हैं। गिलार्डिया में जो है डॉर्फ वैरायटी nursery बहुत ज़्यादा कॉमन मिलती है, तो इनको भी आप ला सकते हैं। और ये जो है फिर बाद में मल्टीप्लाई हो, मल्टीप्लाई होते हैं, उनसे नए प्लांट भी बहुत बन जाते हैं। तो अब जो है गर्मियों में, तेज़ गर्मी में जो है ये प्लांट आपके यहाँ अच्छी तरह सर्वाइव कर लेंगे। फिर है दोस्तों हमारे pentas. pentas भी बहुत अच्छे फ्लावर्स प्लांट होते हैं गर्मियों के लेकर बरसात में लेकर सर्दी आने तक, और सर्दियों में भी जो धूप में रखेंगे तो बहुत अच्छे फूल देते हैं। तो pentas की तरह तरह की वैरायटी इस समय nursery में अवेलेबल होती हैं। एक परमानेंट प्लांट होता है और बहुत सुंदर गुच्छा फूल देता है और पूरी गर्मी भर से लेकर बरसात में इसके फूल और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ह्यूमिडिटी रहने से इसको बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी पसंद होती है। तो ये प्लांट भी आप nursery से अब लाएंगे तो आपके यहाँ सर्वाइव करेंगे। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं अडेनियम की। अडेनियम के लिए तो बहुत अच्छा समय है। अडेनियम की तो कोई भी वैरायटी आप अपने यहाँ इस समय जो है ला लाएंगे तो बहुत जल्दी फूलों पर आ जाएगी, वो आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। तो इस समय जो है अडेनियम को लाने का भी बहुत अच्छा समय होता है। जो इसकी सिंगल पेटल वाली वैरायटी, देसी वैरायटी होती है, वो थोड़ी सस्ती होती है।
और जो इसकी हाइब्रिड वैरायटी होती है वो थोड़ी महँगी होती हैं। दोस्तों ये लॉलीपॉप फ्लावर है। लॉलीपॉप फ्लावर बहुत ही सुंदर होता है। दो कलर में कॉमन मिलता है, दो या तीन कलर में मिलता है। तो येलो कलर मुझे विशेष पसंद है पसंद है। येलो कलर भी जो है इस समय nursery में अवेलेबल होते हैं और बहुत अच्छे फूल खिले होते हैं उनके अंदर। और एक बार इसका फ्लावर खिल जाए तो बहुत समय तक चलता है। तो इनको भी इस समय हम plants को लाएंगे तो बहुत अच्छे हमारे पास ये फ्लावरिंग करते हैं। जैसे येलो होता है दोस्तों उसी तरह से रेड होते हैं और ये रेड बहुत हार्डी होता है। ये सर्दी भर भी ऐसे ही फूल खिलते रहते हैं इसके अंदर। इस समय दोस्तों nursery में जो है बेल वाले प्लांट भी बहुत मिलते हैं। तो उसमें से आप अपराजिता है, तो तरह की अपराजिता जो है इसमें पिंक कलर और पिंक कलर की कम देखने को मिलती है, वाइट और ब्लू दो कलर में दिखती है। ये मैं आपको डबल पेटल दिखा रही हूँ। अगर इस तरह की अपराजिता आपको कहीं से मिलती है तो अभी आप इसको ला सकते हैं। तो बहुत सुंदर बेलों वाला प्लांट होता है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, ला के कुछ ही समय में ये फ्लावरिंग का समय से चल रहा है। ये bleeding heart है, इसको जो है चाहे तो आप बेलनुमा ग्रोथ कर कराएँ इसकी, चाहे तो इसकी जो है एक झाड़ीनुमा बुशी प्लांट बनाएं, पॉट में लगे हुए बहुत सुंदर लगते हैं। तो इनको भी हम ला सकते हैं। ये भी nursery में इस समय भरमार होती है और ये बिल्कुल सर्वाइव करेगा, आपके यहाँ मरेगा नहीं आकर। दोस्तों ये हेमेलिया होता है, एक ऐसा प्लांट जो बहुत कम केयर में चल जाता है और बहुत सुंदर इसके फूल दोस्तों इस तरह से खिले रहते हैं। देखिए ये तो ये एक हार्डी प्लांट है, इसको भी हम इस समय ला सकते हैं। इसके फूल बहुत कम केयर में आपको अच्छी सी फुलवारी और बहुत सारी हमिंग बर्ड आपको सुबह सुबह इस पर बैठी हुई मिलेंगी। दोस्तों इसे कहते हैं तोरोनिया। तोरोनिया तीन चार कलर में मिलते हैं। तो ये भी nursery में इस समय अवेलेबल होते हैं। बीस पच्चीस रुपए में इसका प्लांट मिल जाता है और इसकी कटिंग लगाई। इसके अलावा इसके सीड से इतने प्लांट बनते हैं कि लोगों के तो कितने उखाड़ उखाड़ के फेंकने पड़ते हैं, जिनके बहुत सारे जो है इसके सीड प्रिपेयर हो जाते हैं। तो ये प्लांट भी इस समय हम ला सकते हैं। फूलों वाले प्लांट के साथ साथ अगर आपके पास इस तरह से ऑर्नामेंटल ये जो संतरे का प्लांट होता है, ऑरेंज का होता है, ये जो अगर आपके पास नहीं है तो लाएं। देखिए ये फूल भी खिले होते हैं इस समय और छोटे छोटे संतरे भी इनमें लगे होंगे। इनमें येलो कलर के संतरे लगे हुए बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। मैं आपको बहुत सारे दिखा रही हूँ। इनके अंदर जो है देखिए छोटे छोटे संतरे भी बने हैं और ये देखिए फूल भी खिले हैं। तो इसको भी इस समय लाएंगे तो बहुत अच्छा रहता है। ये देखिए दोस्तों सदाबहार कितने सारे फूल आए हुए हैं। तो सदाबहार को भी इस समय आप हाइब्रिड वैरायटी लाइए, nursery में बहुत सारी मिलती है। देसी वैरायटी तो अपने आप जहाँ तहाँ उग जाती हैं, तो हाइब्रिड में जो कलर वगैरह नहीं है आपके पास उसको इस समय ला सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं खूबसूरत गुड़हल की। तो गुड़हल जो है हाइब्रिड वैरायटी आप लाने से अगर बचे तो ठीक है, इसकी देसी वैरायटी लाएं। देसी वैरायटी बहुत अच्छे फूल खिलते हैं इस समय। तो देसी वैरायटी में डिफरेंट कलर आजकल मिलने लग गए हैं। तो जो कलर आप इंक्लूड करना चाहते हैं या आपके पास नहीं है उनको इस समय लाएंगे तो बहुत अच्छी तरह से इसके रिजल्ट आपको मिलेंगे। देसी वैरायटी में भी आजकल बहुत सुंदर फूल आते हैं।
मोंगरे में भी जो हैं बहुत सारे जो है स्टार जैस्मीन भी कहते हैं, तो बहुत सुंदर वैरायटी आजकल मिलने लग गई हैं, इनको भी इस समय हम ले सकते हैं। दोस्तों चांदनी, single petal, double petal, multiple देखिए पेटल्स जो होती है ये चांदनी के। तो चांदनी जो है चाहे तो डॉर्फ वैरायटी लाएं, चाहे तो जो है इस तरह की चांदनी के प्लांट भी इस समय कोई भी चाहे आप ला सकते हैं। दोस्तों almanda वगैरह का तो सीज़न आ गया है, इनको भी लाइए, ये भी बहुत सारे कलर्स में आते हैं और बरसात भर आपको ढेरों फूल देने वाले प्लांट हैं। तो almanda के प्लांट जो है गार्डन में बहुत अट्रैक्टिव लगते हैं, इनको भी इस समय लगा सकते हैं। almanda के बाद दोस्तों ये गुलमोहर है, इनको भी पॉट में लगाया जा सकता है। ये भी अब जो है nursery में मिलने लग जाते हैं, तो इसकी डॉर्फ वैरायटी भी आजकल आने लग गई है, तो इनको कोई भी आप वैरायटी अपने गार्डन में इस समय ऐड कर सकते हैं। गर्मी सहन करने के लिए बहुत गर्मी है तो कनेर के प्लांट लगाइए। कनेर जो है बहुत सुंदर फूल देते हैं गर्मियों में। बस थोड़ा सा फूल खिल गए हैं तो आप इसकी सॉइल को मॉइस्ट बनाए रखिए, ढेरों फूल मिलेंगे। दोस्तों जीनिया, जीनिया जो है इस समय nursery में बहुत सारी वैरायटी मिल रही है। अगर आपके यहाँ बहुत तेज़ धूप है, जीनिया को धूप से नहीं बचा पाएंगे तो ये ज़रा ख़राब हो जाता है, इसलिए जीनिया अगर आप थोड़ी सीट व्यवस्था है तो जीनिया लाएँ, जीनिया बहुत अच्छे चलते हैं। कुछ खास पौधे ऐसे होते हैं दोस्तों जो सिर्फ इन्हीं सीजन में खिलते हैं, ये गर्मियों से लेकर बरसात तक ही ढेरों फूल देते हैं। तो इनमें जो है ये साबनी, इसे प्राइड ऑफ इंडिया कहते हैं, ये तीन चार कलर में मिलता है। आपके पास जो कलर नहीं है या है ही नहीं तो ये प्लांट आप ले सकते हैं। साथ ही कटिंग से भी ये प्लांट इस समय लगता है। ये लास्ट ईयर का कटिंग से लगाया हुआ प्लांट अब रिजल्ट दे रहा है। वाइट कलर की साब साबनी मुझे बहुत पसंद थी, मेरे पास वाइट भी है और ये देखिए पिंक कलर, कितने फूल खिलते हैं इनके अंदर कि आप गिन नहीं सकते। तो ढेरों फूल देने वाले इस समय जो है साबनी के तरह तरह कलर आपको nursery में मिल जाएंगे। दोस्तों ये तो boganvoliya है, तो इनको तो गर्मियाँ बहुत पसंद होती है, इनको भी हम इस समय ला सकते हैं। डिफरेंट कलर की boganvoliya nursery में सही प्राइस में अब मिलने लग गई हैं। दोस्तों वैसे तो ये जो प्लांट है थोड़े कम देखने को मिलते हैं, अगर मिले हैं तो रसीलिया वगैरह अभी आप गार्डन में ऐड करें। देखिए कितने सुंदर फूल खिलते हैं, गर्मियों से लेकर बरसात इनको बहुत पसंद होती हैं। बस सर्दियों में थोड़ा सा ये एक प्लांट जो है डोरमेंसी में जाते हैं, बहुत सुंदर फूल देने वाले इन प्लांट को इस समय आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। प्लांट तो अभी भी लाने के लिए दोस्तों बहुत सारे हैं, मुसंडा लाइए, इस समय एकजोरा लाइए और कुछ प्लांट को लाने से बचिए। अब जो है गुलाब, गुलाब जो है कोई भी हाइब्रिड वेराइटी का गुलाब nursery में वो जो है ग्रीन नेट के रखे हुए नीचे आपको सेल करने के लिए कहते हैं, तो उन plants को लाने से अब बचें, क्योंकि वो प्लांट जो है गुलाब वगैरह अब गर्मी को अगर आपके यहाँ खुली धूप पड़ती है तो ये सहन नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा गोरी चोरी का प्लांट भी आप nursery से इस समय ला सकते हैं, वो भी बहुत अच्छे फूल देता है। जरबेरा, इस तरह के प्लांट जो पूरे साल चलने वाले हो, वाले होते हैं दोस्तों, इनको भी अगर आपके यहाँ बहुत उचित व्यवस्था नहीं है तो इनको भी लाने से अब बचना चाहिए। सेकुलेंट भी बहुत केयर मांगते हैं, गर्मी बहुत पड़ रही है, सेकुलेंट वैसे ही गल जाएंगे, तो इसलिए सेकुलेंट वाले प्लांट भी जो है अगर बिल्कुल भी सेट की व्यवस्था नहीं है तो इन plants को लाने से भी हमने अब बचना चाहिए।
तो दोस्तों, मैंने आपको बताया कि बहुत सारे प्लांट को तो इस समय लाएँ तो अच्छे रिजल्ट रहेंगे और कुछ प्लांट ऐसे हैं जिनको अगर आप हम सही तरह से केयर नहीं कर पाते, लेंटाना भी उनमें से आता है, लेंटाना को अभी आप लाएँ तो बहुत अच्छे चलते हैं ये भी। तो जो है कुछ प्लांट को लाने से हमने बचना है। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।